नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे। जहां भी होंगे वहां पे खूब सारे मज़े कर रहे होंगे। आज हम क्या बात करने वाले हैं? आज बात करेंगे आपकी कक्षा 6 यानी क्लास 6 में मैथमेटिक्स यानी गणित के अंदर आने वाले चैप्टर 3 यानी अध्याय 3 की, जिसका शीर्षक है संख्याओं के साथ खेलना। मुझे उम्मीद है कि आपने प्रश्नावली 3.1 और प्रश्नावली 3.2 पर बना हुआ हमारा वीडियो ज़रूर देखा होगा। आज हम बात करेंगे प्रश्नावली 3.3 की। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं प्रश्न क्रमांक 1 क्या कहता है। प्रश्न क्रमांक 1 में हमसे कहा गया है कि विभाज्यता की जांच के नियमों का प्रयोग करना है हमें, और विभाज्यता की जांच के नियमों का प्रयोग करते हुए ये पता करना है कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्याएं 2 से विभाज्य हैं, 3 से विभाज्य हैं, 4 से विभाज्य हैं, 5 से विभाज्य हैं, 6 से विभाज्य हैं, 8 से विभाज्य हैं, 9 से विभाज्य हैं, 10 से विभाज्य हैं या 11 से विभाज्य हैं। हमें हाँ या नहीं कह करके जवाब देना है। विभाज्यता के नियम क्या होते हैं? वे नियम जो हमें बताते हैं कि कोई संख्या किसी दूसरी संख्या से भाग उसमें पूरा पूरा चला जाएगा कि नहीं जाएगा। ठीक है, तो अभी देख लेते हैं। तो देखिए, मुझे उम्मीद है कि आपने विभाज्यता के नियम पढ़े हैं, नहीं भी पढ़े हैं कोई दिक्कत नहीं है, अभी आपके रिवाइज हो जाएंगे इस एक्सरसाइज को करते हुए, प्रश्न क्रमांक 1 में ही रिवाइज हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम पहली संख्या की ही बात कर लेते हैं, जो कि हमें किताब में पाठ्यपुस्तक में भी दी हुई है, जिसका जवाब भी हमें दिया हुआ है कि किस तरह से हमें बाकी की संख्याओं में हल करना होगा। अब देखिए, ये एक संख्या है 128। क्या 128 में 2 से भाग जाता है? तो ये यहाँ पे जवाब लिखा है हाँ। तो इन्होंने कैसे पता किया? जो 128 आपको दिखाई दे रही है, मैं लिख के बताता हूँ, 128 जो दिख रहा है इसमें ये जो 8 है ये इकाई का अंक कहलाता है। जानते हैं ना आप, यूनिट डिजिट, इकाई का अंक है। तो ये जो इकाई का अंक है ना, ये कैसा होना चाहिए? सम होना चाहिए। या तो यहाँ पे 0 हो, या तो 2 हो, या तो 4 हो, या 6 हो, या 8 हो। अगर इनमें से कोई अंक है किसी संख्या में तो वो 2 से पूरी तरह से विभाजित हो जाएगा। तो 2 से विभाज्यता का नियम आपको समझ में आ गया। कोई भी संख्या 2 से तभी विभाजित होगी जब उस संख्या के इकाई के अंक के स्थान पर कोई भी सम अंक होगा, या तो 0 या 2 या 4 या 6 या फिर 8 होगा, तो उसमें 2 से भाग चला जाएगा। इसलिए यहाँ पे हाँ लिख दिया। ठीक, बड़ी सरलता से समझ में आ गया। इसके बाद में 3 से कोई संख्या विभाजित है या नहीं, ये पता करने के लिए क्या किया गया है, 128 3 से विभाजित है कि नहीं, यहाँ पे लिख दिया नहीं। कैसे पता चलेगा कि कोई संख्या 3 से विभाजित है कि नहीं? देखिए मैं आपको बताता हूँ। 128, कुछ इस तरह से मैंने लिख दिया आपके सामने। क्या किया मैंने? मैंने 128 के सभी अंकों को जोड़ दिया, उनका योग निकालना है। निकालें, दो और एक तीन और आठ कितना हो जाएगा? ग्यारह। अब बताइए, क्या ग्यारह जो है, जो इस संख्या के अंकों का योग है, वो तीन से विभाजित होता है? क्या तीन से ग्यारह में भाग चला जाता है पूरा पूरा? नहीं जाता, क्योंकि ग्यारह तीन के पहाड़े में नहीं आता। इसका अर्थ हुआ कि ये संख्या में भी तीन का भाग नहीं जाएगा, इसलिए यहाँ पे नहीं लिख दिया। स्पष्ट है। इसके बाद में <coughs> सॉरी, इसके बाद में 128 के बारे में हमें ये बताना है कि क्या ये चार से विभाजित है। तो देखिए, चार का जो विभाज्यता का नियम है वो बहुत ही सरल है। उसमें क्या देखना है हमें कि संख्या के आखिर के जो दो अंक है उनमें चार का भाग अगर चला जाएगा तो पूरी संख्या में चार का भाग चला जाएगा। तो संख्या के आखिरी के दो अंक क्या है 128 में? 28। क्या चार के पहाड़े में 28 आता है? बताइए। चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, चार छिंग चौबीस और चार सत्ते अट्ठाईस आता है। तो बिल्कुल 128 में चार से भाग चला जाएगा, इसलिए यहाँ पे हाँ लिख दिया। इसके बाद में अगली संख्या, जो अगली जो संख्या है पाँच है। अब हमें देखना है कि क्या 128 पाँच से भाग इसमें जाएगा या नहीं जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि पाँच से भाग नहीं जाएगा। कोई भी संख्या में पाँच से भाग तभी जाता है जब उस संख्या के इकाई का अंक या तो शून्य हो या, या फिर पाँच हो। ध्यान से सुना आपने, मैंने क्या कहा आपसे, किसी संख्या के इकाई का अंक अगर शून्य या फिर पाँच है तो उस संख्या में पाँच से भाग जाएगा, वरना पाँच से पूरा भाग उसमें कभी नहीं जाता। और 128 के इकाई का अंक आठ है, ना तो शून्य है ना ही पाँच, इसलिए इसमें भी पाँच से भाग नहीं जाएगा। इसके बाद में छः से बताना है, तो देखिए छः को क्या लिख सकते हैं, दो गुणा तीन लिख सकते हैं। तो किसी संख्या में अगर दो से भी भाग चला गया, तीन से भी भाग चला गया, तो छः से भी चला जाएगा। अगर दो और तीन दोनों से भाग जा रहा है तो छः से तो चला ही जाएगा, क्योंकि दो तिया कितना होता है, छः होता है। तो छः की विभाज्यता का नियम बहुत सरल है, किसी भी संख्या में छः से तब भाग जाता है जब उस संख्या में दो और तीन दोनों से भाग पूरा पूरा चला जाए। तो 128 में दो से तो जा रहा है, लेकिन तीन से जा रहा है क्या? नहीं जा रहा, तो इसलिए इसका भी छः से भाग इसमें नहीं जाएगा। आठ की विभाज्यता का नियम क्या है? बड़ा ही सरल है। किसी संख्या में आठ से पूरी तरह भाग तब चला जाता है जब उस संख्या के आखिरी के तीन अंकों से बनी संख्या में आठ से भाग चला जाए। तो आखिरी के तीन अंकों से बनी संख्या मतलब जो आखिरी के तीन अंक, जैसे 128 में एक दो आठ तीन अंक है, क्या इसमें आठ से भाग जा रहा जाएगा क्या? चेक करेंगे तो पता चलेगा कि हाँ, इसमें आठ से भाग चला जाएगा। ऐसे ही नौ, किसी संख्या के अंकों का योग जो प्राप्त होता है अगर वो नौ से उसमें भाग चला जाए तो उस संख्या में भी नौ से भाग चला जाएगा। जैसे 128 को जोड़िए, एक और दो तीन और आठ ग्यारह होते हैं, हमने अभी देखा था। क्या ग्यारह में नौ का भाग जाता है क्या? नहीं जाता, तो इस संख्या में भी नौ का भाग नहीं जाएगा, जैसे तीन का भी नहीं गया था। तीन और नौ का विभाज्यता का नियम एक जैसा ही है।
इसके बाद है दस। किसी संख्या में दस से भाग केवल और केवल सिर्फ तभी जाएगा जब उस संख्या के इकाई का अंक शून्य होगा। अगर किसी संख्या के इकाई का अंक शून्य नहीं है तो उस संख्या में दस से भाग पूरी तरह से नहीं जाएगा। स्पष्ट है? आप समझ गए होंगे, बुद्धिमान हैं आप, समझदार हैं आप, आपको सिर्फ इशारा काफ़ी होता है, मैं जानता हूँ। इसके बाद बताइए क्या ग्यारह से चला जाएगा? तो ग्यारह से भी इस पे भाग नहीं जा रहा है। किसी संख्या में ग्यारह से भाग कब जाता है? जब उस संख्या के सम स्थान की अंकों का योग उसकी विषम स्थान के अंकों के योग का अंतर शून्य हो या फिर ग्यारह हो। उदाहरण के लिए करके बताता हूँ, बिल्कुल मत घबराइए। देखिए, एक संख्या मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, कौन सी संख्या है? छः, एक मिनट, हाईलाइटर है, हाँ, छः तीन नौ दो एक शून्य, ये संख्या है। कितना लिखा? छः लाख उनचालीस हज़ार दो सौ दस। अब बताइए इसमें जो सम संख्या, सम, सम संख्या, सम अंक है उसका योग देखते हैं, सम संख्या के स्थान वाला। जैसे ये इकाई का अंक है, ये दहाई का, तो दहाई जो है ये सम है। फिर इसके बाद में ये एक हो गया दो, फिर उसके बाद में ये चार, और फिर उसके बाद में ये छः। ठीक है, तो देखिए जो सम स्थान पर है अंक, उनका योग करना है सबसे पहले। सम स्थान पर जैसे छः, नौ और एक दिए हुए हैं, इनका योग कर लेते हैं, कितना आ जाएगा? नौ और छः पंद्रह और एक सोलह। ठीक, उसके बाद में विषम अंकों का योग कर लेते हैं, जैसे तीन, दो और एक, तो कितना हो जाएगा? पाँच। इनका अंतर निकालिए, ग्यारह आ गया। तो इसमें जो है ग्यारह से पूरी तरह भाग चला जाना चाहिए इस संख्या में। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको ये बड़ी सरलता से समझ में आ गया होगा कि हमें कैसे करना है। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं आगे, मैं यहाँ पे हाँ या नहीं में जो है जवाब लिखूंगा, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि विभाज्यता के नियम क्या हैं, तो आप इस बात को अपने दिमाग में रखेंगे हमेशा। ठीक, तो चलिए देखते हैं। हम एक काम करते हैं, एक एक कॉलम करके आगे बढ़ते हैं तो इसमें आसानी होगी। ठीक, जैसे नौ सौ नब्बे की अगर हम बात करें यहाँ पे नौ सौ नब्बे, तो देखिए नौ सौ नब्बे में क्या दो से भाग जाएगा? हाँ चला जाएगा। पंद्रह सौ छियासी में जाएगा क्या? हाँ इसमें भी चला जाएगा। ठीक है, मैं एक काम करता हूँ, हाँ नहीं की जगह टिक लगा देता हूँ, इसमें चला जाएगा, इसमें भी चला जाएगा। दो सौ पचहत्तर में दो से भाग जाएगा क्या? नहीं जाएगा, क्योंकि इकाई का अंक विषम है। हाँ, इसमें छः सौ छियासी में अंक, अंत, अंतिम अंक जो है वो छः है, इसमें चला जाएगा। इसमें भी दो से भाग चला जाएगा क्योंकि अंतिम अंक जो है इकाई का अंक वो शून्य है। इसमें भी चार है, इसमें चला जाएगा। इसमें छः है, इसमें भी चला जाएगा। इसमें शून्य, इसमें भी चला जाएगा। इसमें नौ है, इसमें नहीं जाएगा। ठीक, इसके बाद में तीन से जाएगा कि नहीं ये देखना है ना। तो देखिए नौ सौ नब्बे में तो तीन का भाग चला ही जाएगा। ठीक है, पंद्रह सौ छियासी में जाएगा कि नहीं जाएगा? तो पंद्रह सौ छियासी में मैं आपको बता दूं कि नहीं जाएगा तीन से भाग। उसके बाद दो सौ पचहत्तर में जाएगा कि नहीं जाएगा? तो मैं आपको बता दूं कि तीन से भाग इसमें भी नहीं जाएगा, क्योंकि इनकी ये जो संख्या है इसमें अंकों का योग जो है वो तीन से विभाजित नहीं होगा, इसमें भी नहीं जाएगा। फिर इसके बाद वाली में जाएगा कि नहीं जाएगा? हाँ, इसमें चला जाएगा। फिर बताइए आप चार लाख उनतीस हज़ार सात सौ चौदह ये वाली जो संख्या है क्या इसमें भाग चला जाएगा तीन से? जाएगा कि नहीं जाएगा? तो हाँ, इसमें चला जाएगा, बिल्कुल पूरी तरह से चला जाएगा। फिर बताइए अट्ठाईस छप्पन इसमें जाएगा? हाँ चला जाएगा। तीस साठ ये जो संख्या है तीन हज़ार साठ इसमें चला जाएगा, तीन और छः नौ होते हैं, है ना। फिर बताइए इसके बाद ये जो अंतिम संख्या है इसमें जाएगा कि नहीं जाएगा? तो मैं आपको बता दूं इसमें भी भाग चला जाएगा, ठीक है, तीन से। अब चार से देखते हैं, तो बताइए नौ सौ नब्बे में चार से भाग जो है वो जाएगा कि नहीं जाएगा? तो मैं आपको बता दूं कि चार की जो विभाज्यता का नियम मैंने आपको बताया था कि अंतिम के दो अंकों में जाना चाहिए, नब्बे में तो नहीं जाएगा, छियासी में भी नहीं जाएगा, पचहत्तर में भी नहीं जाएगा, छियासी में भी नहीं जाएगा। इसके बाद में फिर दस है, दस में भी नहीं जाएगा, चौदह, चौदह में भी नहीं जाएगा, छप्पन, हाँ छप्पन, चौदह चौक छप्पन होता है, तो ये यहाँ पे चला जाएगा, साठ में भी चला जाएगा, उनचालीस में जाएगा क्या? उनचालीस में नहीं जाएगा। बहुत ही सरल था। अब देखिए पाँच का कितना सरल है, इकाई का अंक शून्य होना चाहिए या फिर पाँच। तो जो दूसरे नंबर पर संख्या दी है पंद्रह सौ छियासी, इसमें इकाई का अंक तो शून्य भी नहीं, पाँच भी नहीं, इसमें नहीं जाएगा। फिर इसके बाद में एक मिनट, नौ सौ नब्बे पहले जो है इसमें तो चला ही जाएगा, पंद्रह सौ छियासी में नहीं जाएगा, पचहत्तर में चला जाएगा, छियासी में फिर नहीं जाएगा, दस है लास्ट में, है ना, लास्ट लास्ट का पढ़ रहा हूँ मैं, इसमें चला जाएगा, इसमें नहीं जाएगा, इसमें भी नहीं जाएगा, नीचे वाली में चला जाएगा तीस साठ में, और ये अंत में जो उनचालीस लिखा है इसमें नहीं जाएगा। अब किसी संख्या में दो और तीन से भाग चला गया है तो उसमें चला ही जाएगा, है ना, तो ये जो नौ सौ नब्बे है इसमें चला गया है तो इसमें चला जाएगा, ठीक। इसके बाद नहीं जाएगा, फिर नहीं जाएगा, फिर नहीं जाएगा, फिर चला जाएगा, चला जाएगा, चला जाएगा, ठीक है, और फिर जो है चला जाएगा, और फिर चला जाएगा, और फिर नहीं जाएगा। इस तरह से आपको ये भरना रहेगा, ठीक है। आठ से अगर हम बात करें तो आठ की विभाज्यता का नियम क्या होता है? आठ की विभाज्यता का नियम क्या है बताइए आप। आठ की विभाज्यता का नियम है कि अंतिम के तीन अंक, आखिरी के तीन अंकों से बनी जो संख्या है उसमें भाग जाना चाहिए, ठीक है। तो देखिए मैं आपको एक बात बता दूं यहाँ पे कि हाँ, पहली वाली में तो जा रहा है, फिर नहीं जाएगा इसमें, ठीक है। नौ सौ नब्बे में पंद्रह सौ छियासी में भी नहीं जाएगा, दो सौ पचहत्तर में भी नहीं जाएगा, फिर छियासठ छियासी में भी नहीं जाएगा, ये दो बड़ी संख्याएं जो इनमें भी नहीं जाएगा, अट्ठाईस छप्पन जो दिया हुआ है इसमें चला जाएगा, ठीक है। आप भाग दे के देखिएगा, इसमें चला जाएगा। फिर तीस साठ में जाएगा क्या? नहीं जाएगा। और चालीस अड़सठ उनचालीस जो अंत में दिया है इसमें भी नहीं जाएगा, ठीक है। आप समझ गए। इसके बाद में मैं आपको बता दूं कि नौ सौ नब्बे जो है इसमें नौ से भाग जो है पूरी तरह से चला जाएगा, बात ठीक है। फिर इसके बाद में अगली संख्या में नहीं जाएगा, इसमें भी नहीं जाएगा, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं, फिर इसमें जाएगा कि नहीं जाएगा, है ना, इसमें हाँ चला जाएगा, फिर इसमें भी नहीं जाएगा, फिर इसमें चला जाएगा, फिर इसमें अंत वाली में नहीं जाएगा। दस का तो बहुत ही सरल रूल है, है ना, जिसका इकाई का अंक शून्य हो उसी में जाएगा, तो नौ सौ नब्बे में शून्य है, इसमें चला जाएगा। छियासी वाली में भी नहीं जाएगा, दो सौ पचहत्तर में भी नहीं जाएगा, छियासठ छियासी में भी नहीं जाएगा। इस संख्या के अंक में फिर इकाई का अंक शून्य आ गया तो इसमें चला जाएगा। ये जो लिखी है ना तिरसठ बानवे दस, इसमें चला जाएगा। फिर लिखा है लास्ट में बयालीस संतानवे चौदह, जिसमें इसमें नहीं जाएगा। अट्ठाईस छप्पन में नहीं जाएगा। तीस साठ में इकाई का अंक शून्य है, इसमें चला जाएगा। अंतिम वाली जो संख्या है उसमें फिर नहीं जाएगा। इस तरह से ग्यारह का मैं आपको बता ही चुका हूँ भाज्यता का नियम क्या है, है ना। तो यहाँ पे दूसरी वाली संख्या पे चला जाएगा, तीसरी में नहीं जाएगा, चौथी में चला जाएगा, पांचवी में नहीं जाएगा, छठी में फिर चला जाएगा, फिर नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा और अंतिम वाली में भी नहीं जाएगा। ठीक है, इस तरह से जो है आप इस वाले प्रश्न को हल करेंगे, इस तरह से इसका उत्तर देंगे। ठीक है, स्पष्ट है। इसके बाद में अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं किसकी, प्रश्न क्रमांक दो की। क्या है प्रश्न क्रमांक दो बताइए मुझे। प्रश्न क्रमांक दो हमारे सामने दिया है, विभाज्यता की जांच के नियमों के द्वारा बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं चार से विभाज्य हैं और कौन सी आठ से विभाज्य हैं। ठीक है, दोनों के ही विभाज्यता के नियम मैं आपको बताया था, है ना, बता चुका हूं। तो ठीक है, एक एक करके हल करें हम, अभी करते हैं। सबसे पहले ए नंबर पे संख्या कौन सी दी है, पाँच सौ बहत्तर, है ना। देखिए मैं लिखता हूँ यहाँ पे पाँच सौ बहत्तर के लिए लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा क्या लिखना पड़ेगा मुझे यहाँ पे कि चार से, जैसा मैं लिख रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप ऐसा ही आप भी लिखेंगे, चार से विभाज्य है। क्योंकि हम जब स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं तो पूरे अंक हमें मिलते हैं, क्योंकि जो जांच करता है हमारी कॉपी उसे अच्छे से समझ में आता है। क्योंकि क्यों है ये चार से विभाजित, क्योंकि कारण भी लिखना पड़ेगा ना, क्योंकि अंतिम दो अंकों से बनी संख्या क्या है, बहत्तर है, है ना। ये चार से विभाज्य है, इसीलिए ये संख्या में चार से भाग चला जाएगा। अच्छा, अब बताइए क्या ये आठ से विभाज्य है कि नहीं है, तो यहाँ पे आपको लिखना है सरल रूप में आठ से विभाज्य नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भी कारण देंगे आप, क्योंकि अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या क्या है, अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या पाँच सौ बहत्तर, ये जो संख्या है ये आठ से विभाज्य नहीं है। स्पष्ट है? इसके बाद में अगली संख्या बी वाली कौन सी दी हुई है? बहत्तर तिरसठ बावन है ना, बहत्तर तिरसठ बावन। इसके लिए क्या लिखेंगे आप? इसके लिए आपको वही लिखना पड़ेगा, चार से विभाज्य है। क्यों है? क्योंकि अंतिम दो अंकों से बनी संख्या क्या है? बावन। तेरह चौक बावन होता है ना, चार से विभाज्य है, इसलिए। फिर बताना है आठ से विभाज्य है कि नहीं, तो आपको लिखना पड़ेगा आठ से विभाज्य है। ये वाली संख्या आठ से विभाज्य है। क्यों है? क्योंकि अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या क्या है? तीन सौ बावन। क्या है तीन सौ बावन? आठ से विभाज्य है, इस तरह से। इसके बाद में सी वाला क्या है? सी वाला बताइए। पाँच हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो क्या लिखेंगे? चार से ये संख्या विभाज्य है, है ना? विभाज्य, विभाज्य है क्योंकि अंतिम दो अंकों से बनी संख्या क्या है? शून्य शून्य। अब शून्य शून्य आ गया रैंडम केस में तो चार से फिर भाग चले ही जाता है क्योंकि उसको जो है संभावनाएं मिल जाती हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे चार से विभाज्य है, ठीक इस तरह से। अब बताइए अंतिम तीन अंक क्या है इसके? पाँच सौ हैं, तो ठीक है, तो आपको यहाँ पे लिखना है आठ से विभाज्य नहीं है। क्यों? क्योंकि अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या क्या है? पाँच सौ आठ से विभाज्य नहीं है। इस तरह से। इसके बाद में चौथी संख्या क्या दी है? चौथी संख्या, चौथी संख्या है छः हज़ार, है ना। तो छः हज़ार में क्या लिखना पड़ेगा आपको बताइए? इसमें आप लिखेंगे चार से विभाज्य है। क्यों है? क्योंकि अंतिम दो अंकों से बनी संख्या क्या है? शून्य शून्य, चार से विभाज्य है। ऐसा कर देंगे आप। और फिर इसमें लिखेंगे आठ से विभाज्य, क्या लगता है आपको बताइए, है कि नहीं है? है, है ना, क्योंकि इसके पास भी तीन शून्य हो जाएंगे तो फिर संभावना पैदा हो जाएगी विभाजित होने की, क्योंकि अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या क्या है? शून्य शून्य शून्य, आठ से विभाज्य है। इस तरह से। इसके बाद ई नंबर पर बनी अगली संख्या। अब अगली संख्या क्या है ई नंबर पे जो बनी हुई है हमारे सामने? बारह पंद्रह नौ, है ना, यही है। तो लिखता हूँ बारह पंद्रह नौ। इसमें क्या लिखेंगे आप बताइए, क्या लगता है आपको, ये है कि नहीं है? तो मैं आपको बता दूं कि ये जो संख्या है ना बारह पंद्रह नौ, इसमें आपको बस एक लाइन लिखनी है, आठ और चार दोनों से ही विभाज्य नहीं है। कारण क्या दूंगा मैं इसका, दोनों का एक साथ लिख दिया, क्योंकि आप जवाब दीजिए क्या आना चाहिए, यह एक विषम संख्या है। कैसी संख्या है? विषम संख्या है। और इसमें तो चार से भी भाग नहीं जाएगा और आठ से भी भाग नहीं जाएगा, ठीक, क्योंकि चार और आठ दोनों के गुणनखंड में दो आता है। ठीक, ठीक है। इसके बाद में अब अगली संख्या, तो अगली संख्या क्या है? अब एक काम करते हैं, इतना लिखने की अपेक्षा लिखा हुआ तो ऑलरेडी है, मैं अगली संख्या यहाँ से पुनः लिखना शुरू कर देता हूँ क्योंकि आपको ऑलरेडी समझ में तो आ ही गया है ना। ठीक है, तो अब अगली संख्या लिखता हूँ यहाँ पे। अगली संख्या क्या है हमारे पास में? चौदह पाँच सौ साठ, है ना।
ये लिख दिया चौदह पाँच सौ साठ। तो क्या ये चार से विभाज्य है क्या, बताइए मुझे? हाँ, ये चार से विभाज्य है क्योंकि अंतिम दो अंकों से बनी संख्या क्या है इसमें, साठ है और ये चार से विभाज्य है। आठ से क्या ये चौदह पाँच सौ साठ विभाज्य है कि नहीं है? तो मैं आपको बता दूं कि हाँ, ये आठ से विभाज्य है। यहाँ पे आप है लिखिएगा, नहीं को जो है काट दीजिएगा क्योंकि अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या जो है वो पाँच सौ साठ है। यहाँ पे कितनी है, पाँच सौ साठ, तो इसीलिए ये आठ से विभाज्य है। ठीक, इसके बाद में अगली संख्या लिखता हूँ मैं। अब अगली संख्या क्या है, चौदह पाँच सौ साठ के बाद में इक्कीस शून्य चौरासी है ना, इक्कीस शून्य चौरासी। इस संख्या से बात की बात करते हैं, कौन से नंबर की है ये भी लिख देता हूँ, जी नंबर। तो क्या ये संख्या चार से विभाज्य है कि नहीं है? तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, चार से विभाज्य है ये क्योंकि इसके जो अंतिम के दो अंक हैं वो क्या है, चौरासी है। ठीक है, चौरासी है और ये चार से विभाज्य है। ठीक, इसके बाद में क्या है, इसके बाद में लिखा है कि आठ से विभाज्य है कि नहीं है। तो मैं यह बता दूं आपको कि ये वाली जो है ना, ये आठ से विभाज्य नहीं होगी ये वाली संख्या, क्योंकि इसके जो अंतिम तीन अंक हैं मैं आपको बता दूं, पहले नहीं है लिख देता हूँ ताकि आप नोट कर लें, शून्य चौरासी है और इसमें आठ का भाग नहीं जाता। ठीक, इसके बाद में अगली संख्या कौन सी है, लिखता हूँ यहाँ पे जी के बाद में एच वाली, इकतीस उन्यासी पचास बहत्तर लिखा है, इकतीस उन्यासी पचास बहत्तर ये लिखा है ना, इकतीस उन्यासी पचास बहत्तर। ठीक, तो बताइए चार से विभाज्य है क्या कि नहीं है ये? तो ये चार से विभाज्य है क्योंकि इसके अंतिम दो अंकों की जो संख्या है वो क्या है, बहत्तर है, तो चार से विभाज्य है। आठ से विभाज्य है कि नहीं है बताइए ये? तो ये आठ से भी विभाज्य होगी क्योंकि इसके अंतिम तीन अंकों की बनी जो संख्या है वो क्या है, शून्य बहत्तर है और आप जानते हैं आठ नौ बहत्तर होता है। ठीक, तो स्पष्ट है कि आठ से विभाजित है। इसके बाद में अगली संख्या एच के बाद आई नंबर पे आएगी, क्या है अगली संख्या? आ, ये अंतिम संख्या है और ये है अंतिम ही है ना, हाँ सत्रह सौ। अब बताइए सत्रह सौ के बारे में क्या लगता है आपको, चार से विभाज्य है कि नहीं है और आठ से विभाज्य है कि नहीं है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये चार से विभाज्य है क्योंकि अंतिम संख्या तो शून्य शून्य है, लेकिन आठ से नहीं है क्योंकि अंतिम जो यहाँ पे पहले नहीं लिख देता हूँ, नहीं है क्योंकि अंतिम के जो तीन अंक हैं वो सात सौ हैं और उसमें आठ से भाग नहीं जाता। ठीक, तो ये आठ से विभाज्य नहीं है, लिख देना आप इस तरह से। ठीक, तो यहाँ पे हमारा ये प्रश्न क्रमांक कौन सा वाला है, दो पूरा हो जाता है। इसके बाद में अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तीन की। तो प्रश्न क्रमांक तीन हमारे सामने जो है क्या दिया हुआ है बताइए आप मुझे। प्रश्न क्रमांक तीन है, विभाज्यता की जांच के नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं छः से विभाज्य है। ये हमें बताना है। छः से विभाज्य है, ध्यान दीजिएगा, छः से विभाज्य है ये बताना है। तो छः की विभाज्यता का नियम पता है ना आपको, कोई भी संख्या अगर दो से विभाजित हो जाए, तीन से विभाजित हो जाए, तो वो छः से भी विभाजित हो जाएगी। ठीक है, तो देखिए मैं आपको करके बताता हूँ कैसे करना है। इसमें स्टेप बाय स्टेप करेंगे। सबसे पहले पहला वाला, पहली संख्या लिखते हैं उनतीस इकहत्तर चौवालीस। ठीक, ये उत्तर लिख रहा हूँ मैं आपके सामने। तो क्या लिखेंगे सबसे पहले कि इकाई है ना, यही लिखेंगे, इकाई के स्थान पर सम संख्या है। बताइए इकाई के स्थान पर सम संख्या है कि नहीं है? है ना, चार है ना। तो क्या लिख देंगे, अतः यह दो से विभाज्य विभाज्य है, लिख देंगे। ठीक है, फिर बताइए अगली लाइन में क्या लिखूं? अगली लाइन में क्या लिखना पड़ेगा मुझे? लिखना पड़ेगा संख्या। अब दो के लिए लिखा तो अब तीन के लिए भी लिखना पड़ेगा ना। संख्या के अंकों का योग, मैं बोल भी रहा हूँ अगर कोई अक्षर समझना है तो, संख्या के अंकों का योग कितना आएगा, जोड़ के देखें, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और सात अठारह और एक उन्नीस, उन्नीस और आठ सत्ताईस, ये सत्ताईस है ना, तो सत्ताईस है। और ये जो संख्या है ये तीन से विभाज्य है, विभाज्य है, है ना, तीन से विभाज्य है। और चूंकि ये तीन से विभाज्य है इसीलिए क्या लिखेंगे, इस प्रकार, इस प्रकार, एक मिनट, हाँ, इस प्रकार दी गई संख्या, दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य है, है। अतः ये छः से विभाज्य होगी। ठीक है, क्योंकि दो और तीन दोनों से ये विभाजित है इसलिए। ठीक, चलिए ठीक है, तो आपको समझ में आ गया कैसे लिखना है। फॉर्मेट तो अब यही रहेगा। अब हम अगली संख्या लिखते हैं। मैं इसको रफ कर रहा हूँ क्योंकि मैं अगले वाले प्रश्न को यहाँ पे हल कर रहा हूँ। ये जो स्टेप मैंने लिखी है मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ ताकि आपको जल्दी से आसानी से समझ में आते रहे, है ना। बार बार हम इसे लिख के समय व्यर्थ नहीं गंवाएंगे। अब हम डायरेक्ट संख्या लिखेंगे इसके बाद। तो पहली संख्या के बाद पहली संख्या हो गई। अब इसके बाद है बारह सौ अट्ठावन, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे बारह सौ अट्ठावन। तो इसके बारे में हमें क्या लिखना पड़ेगा, इसके बारे में हमसे ये लिखना पड़ेगा कि अट्ठावन में इकाई के स्थान पर सम अंक है तो ये दो से विभाज्य है, बात बिल्कुल सही है, आठ है विभाजित है, लेकिन ये संख्या के अंकों का जो योग है ना वो कितना आएगा ये चेक करते हैं। तो दो और एक तीन और पाँच आठ और आठ सोलह आ जाएगा, और सोलह तो आप जानते हैं कि तीन से विभाज्य जो है वो नहीं है, ठीक है ना। तो इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य नहीं है, अतः ये संख्या छः से विभाज्य नहीं होगी। ठीक, इस तरह से आपको लिखना है यहाँ पे, है ना। क्रॉस लगाया मैंने, आप नहीं लिख दीजिए, मैं भी नहीं लिख ही देता हूँ ना, क्यों क्रॉस लगाना, नहीं होगी। ठीक, स्पष्ट है। अब अगली संख्या लिखते हैं, है ना। ये जो थी हमारी बी नंबर की थी, अब अगली जो है सी नंबर की संख्या यहाँ पे मैं लिखता हूँ आपके सामने। सी नंबर की संख्या कौन सी है, सी नंबर की संख्या है तिरतालीस पैंतीस। अब इकाई के स्थान पर जो है वो सम नहीं है, है ना, यहाँ पे कैसी है, विषम है, विषम संख्या है, अतः यह दो से विभाज्य नहीं है, दो से विभाज्य नहीं है। संख्या के अंकों का योग कितना है, तो संख्या के अंकों के योग की बात करें तो अंकों का योग कितना आएगा, चार और तीन सात और तीन दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह है जो कि तीन से विभाज्य है। तो इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य नहीं है, अतः छः से विभाज्य नहीं होगी, क्योंकि दो से तो यह विभाज्य नहीं है, है ना, तो दोनों से तो भाज्य ये नहीं है, भाज्य नहीं है, इसलिए ये संख्या जो है वो छः से विभाज्य नहीं होगी, छः से इसमें भाग नहीं जाएगा। इसके बाद में सी के बाद में अब डी वाला कर देते हैं। तो डी पे संख्या कौन सी लिखी है, इकसठ दो सौ तैंतीस। अब बताइए इकाई के स्थान पर विषम संख्या है, दो से विभाज्य नहीं है, संख्या के अंकों का योग कितना है, छः और एक सात और दो नौ, नौ और तीन बारह, बारह और तीन कितना हो गया, पंद्रह हो गया, है ना। तो यहाँ पे भी फिर क्या आ गया, पंद्रह, तीन से विभाज्य। इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य नहीं है, अतः ये छः से विभाज्य नहीं होगी। दो और तीन दोनों से विभाज्य होना चाहिए, ठीक है ना। अगर दोनों से विभाज्य नहीं है तो छः से भी विभाज्य नहीं होगी, दोनों से विभाज्य है तो छः से भी विभाज्य हो जाएगी। स्पष्ट है। इसके बाद में डी के बाद में अगला करते हैं, जैसे ई वाला। तो ई वाली संख्या क्या है, नब्बे तेरह बावन, यही है, ठीक है। तो बताइए इसके इकाई के स्थान पर कैसा अंक है, विषम, है ना, विषम संख्या है, अतः यह दो से विभाज्य है।
और संख्या के अंकों का योग कितना है बताइए? नौ और एक दस, तीन तेरह, चौदह पंद्रह और पाँच बीस, है ना? क्या है अंकों का योग? बीस। तो जो बीस है वो तीन से विभाज्य नहीं है और इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य नहीं है, अतः ये छः से भी विभाज्य नहीं होगी, है ना? तो ये संख्या भी नहीं हो रही है छः से विभाज्य, ठीक। तो ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब आएगा एफ वाला। क्या है एफ वाली संख्या? तिरतालीस सत्यासी पचास। तो इकाई के स्थान पर दिया गया अंक कैसा है इसमें? सम, सम संख्या है, अतः दो से विभाज्य है। संख्या के अंकों का योग कितना है ये पता करते हैं। तो करिए, चार और तीन सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, बाईस और पाँच सत्ताईस, ठीक है। तो ये सत्ताईस तो तीन से विभाज्य है और इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य है, अतः ये छः से विभाज्य होगी, ठीक है। सरल है ना? बिल्कुल सरल है, होगी। तो ये हमने इसमें लिख दिया कि ये जो है छः से विभाज्य हमारी होगी ये संख्या। इसके बाद में अगली संख्या जो जी नंबर पर हमें दी गई है उसको देख लेते हैं। कौन सी संख्या दी है? सत्रह नब्बे एक सौ चौरासी, जी नंबर है ये। तो इकाई के अंक पे स्थान सम संख्या है, ये दो से विभाज्य है और संख्या के अंकों का योग देखना है हमें। तो अंकों का योग जो है वो मैं आपको बता देता हूँ कितना आएगा, है ना। तो अंकों का योग आ जाएगा इसका तीस, अंकों का योग आ जाएगा तीस, तीन से विभाज्य है। तो इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य है, अतः ये छः से विभाज्य होगी, ठीक है। ये छः से पूरी तरह से विभाजित होगी, तो आपको इसमें ज़रा भी परेशानी नहीं होगी, है ना, हो रही है ये। इसके बाद एच वाले का देखते हैं हम, एच वाली संख्या क्या है हमारे पास में, इसको देखते हैं। तो एच में लिखा हुआ है एक दो पाँच आठ तीन, तो भैया ये तो विषम है, तो दो से तो नहीं होगी। और इसके संख्यों का जो योग्य है, योग है मेरा मतलब, वो क्या है, दो और एक तीन और पाँच आठ और आठ सोलह सत्रह अठारह उन्नीस है, तो ये तीन से भी विभाज्य नहीं है। इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य नहीं है, तो ये छः से भी विभाज्य नहीं होगी। स्पष्ट है। इसके बाद में एच के बाद में आई नंबर पे जो संख्या दी है उसकी बात कर लेते हैं। दी है तिरसठ बानवे दस, इकाई के अंक के स्थान पर सम संख्या है और अतः यह दो से विभाज्य है। संख्या के अंकों का योग बताइए कितना है, अंकों का योग कर लें, छः और तीन नौ और नौ अट्ठारह, उन्नीस बीस और एक इक्कीस, इक्कीस तो तीन से विभाज्य है, हो जाता है। अतः इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य है, ये छः से भी विभाज्य होगी। स्पष्ट है, ठीक है, अच्छी बात है। अब आई के बाद जे वाला कौन सी संख्या है? सत्रह पचासी दो, सत्रह हज़ार आठ सौ बावन। तो इकाई के अंक के स्थान पर सम संख्या है, अतः यह दो से विभाज्य है। संख्या के अंकों का योग कितना है? सात और एक आठ, आठ और आठ सोलह, और पाँच कितना हो गया? इक्कीस और बाईस और तेईस, ठीक है ना, तेईस। तो ये तीन से विभाज्य तेईस तो नहीं है। इस प्रकार दी गई संख्या दो और तीन से विभाज्य नहीं है, और मैं आपको बता दूं ये छः से विभाज्य नहीं होगी। स्पष्ट है? तो ये हमारा तीसरा प्रश्न यहाँ पे पूरा हो गया है, है ना। मुझे उम्मीद है आपने सब नोट किया होगा प्रॉपर और आपको मेथड भी समझ में आई होगी। अब हम आते हैं प्रश्न क्रमांक चार पर। क्या है प्रश्न क्रमांक चार? प्रश्न क्रमांक चार है, विभाज्यता की जांच के नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं ग्यारह से विभाज्य हैं। एक एक करके हल करना पड़ेगा, बहुत सरलता के साथ में अभी कर देते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से, तो यहीं से कर देता हूँ एक लाइन खींच के मैं, है ना। आप अपनी कॉपी में प्रश्न प्रॉपर लिख के और उसके नीचे से करिएगा। ए नंबर का उत्तर लिख रहा हूँ मैं, हल लिख रहा हूँ आपके सामने। संख्या दी हुई है पाँच चार चार पाँच, तो क्या लिखूंगा मैं इसके नीचे? लिखूंगा विषम स्थानों का योग। क्या है विषम स्थानों का योग? बराबर चार धन पाँच बराबर नौ, ठीक है। विषम स्थानों का योग यही होगा, चार पाँच नौ। और फिर लिखूंगा सम स्थानों का योग। क्या होगा सम स्थानों का योग बताइए? सम स्थानों का योग होगा, ये भी चार और पाँच ही है, सम स्थान पे भी नौ हो जाएगा। अंतर या तो शून्य या ग्यारह होना चाहिए, है ना। तो स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि जो अंतर है वो नौ ऋण नौ यानी शून्य हो जाएगा। तो आप ऐसा लिख देंगे कि क्योंकि अंतर कितना है, शून्य है, तो ये ग्यारह से विभाज्य है। तो ये जो संख्या है ये ग्यारह से विभाज्य है, ठीक है, स्पष्ट है। इसके बाद में आप एक लाइन और ऐड कर सकते हैं कि अतः यह संख्या भी ग्यारह से विभाज्य है। अब बी वाला करेंगे, ठीक है, तो बी वाला करते हैं। बी वाली संख्या क्या लिखी है? दस बयासी चार, दस हज़ार आठ सौ चौबीस, ठीक ठीक है। तो क्या लिखेंगे इसके भी साथ में आप यहाँ पे क्या लिखेंगे? सबसे पहले विषम स्थानों का योग। क्या है विषम स्थानों का योग बताइए मुझे। चार, नहीं एक मिनट रुकिए, चार, हाँ चार धन आठ धन एक बराबर तेरह और सम स्थानों का योग कितना हो जाएगा? सम स्थानों का योग दो धन शून्य बराबर दो, है ना। और अंतर क्या हो जाएगा? अंतर हो जाएगा तेरह, एक मिनट, अंतर में तो ऋण आएगा ना, ऋण दो बराबर ग्यारह। तो आपको क्या लिखना पड़ेगा? अब अंतर ये आ गया तो एक मिनट, क्या लिखना पड़ेगा अब आपको? अब आपको ये लिखना पड़ेगा क्योंकि अंतर कितना है? ग्यारह है, जो ग्यारह से, तो ये संख्या ग्यारह से विभाज्य है। इस तरह से ये आपका बी वाला हो जाएगा। ठीक, अब सी वाले की बारी। सी वाली संख्या क्या है? इकहत्तर अड़तीस छियानवे पाँच, यही है, इकहत्तर अड़तीस छियानवे पाँच। ठीक है, तो अब हमें क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे? वही जो अभी हमने यहाँ पे लिखा था, विषम स्थानों का योग। क्या है विषम स्थानों का योग? विषम स्थानों का योग इसमें क्या आएगा? पाँच धन नौ धन तीन धन सात बराबर चौबीस हो जाएगा ये। फिर सम स्थानों का योग, सम स्थानों का योग कितना हो जाएगा बताइए? छः धन आठ धन एक बराबर आठ और छः चौदह और एक पंद्रह। स्पष्ट है, पंद्रह हो गया। तो अंतर कितना हो जाएगा बताइए? अंतर क्या हो जाएगा? चौबीस ऋण पंद्रह। चौबीस ऋण पंद्रह करेंगे तो कितना आ जाएगा? नौ। तो अब आपको क्या लिखना पड़ेगा? क्योंकि अंतर कितना है? नौ है, ग्यारह से ये जो है ये विभाज्य नहीं है, संख्या भी ग्यारह से विभाज्य नहीं है। ठीक, स्पष्ट हो गया। इसके बाद में अब जो है हमें सी के बाद डी नंबर पे, तो डी संख्या क्या लिखी है ये? सत्तर सोलह तिरानवे जीरो आठ। ठीक है, डी वाले पे दिया है, क्या दिया है? सत्तर सोलह तिरानवे जीरो आठ, यही है। ठीक, तो इसमें भी आपको क्या लिखना पड़ेगा? वही लिखना पड़ेगा कि विषम स्थानों के अंकों का योग, विषम स्थानों के अंकों का योग क्या होगा बताइए? होगा आठ धन तीन धन छः धन शून्य बराबर सत्रह हो जाएगा। और सम स्थानों के अंकों का योग क्या हो जाएगा? हो जाएगा शून्य धन नौ धन एक धन सात बराबर सत्रह। तो अंतर क्या हो जाएगा बताइए? अंतर हो जाएगा सत्रह ऋण सत्रह बराबर शून्य। तो क्या लिख देंगे आप? आप लिख देंगे क्योंकि अंतर शून्य है, है ना, तो ये ग्यारह से विभाज्य है। चाहे तो एक लाइन और ऐड कर सकते हैं आप, मैं फिर बार बार कह रहा हूँ आपको कि अतः संख्या भी ग्यारह से विभाज्य है, इस तरह से। ठीक, इसके बाद में अगली संख्या पे आते हैं, ई नंबर की। क्या है ई नंबर की अगली संख्या हमारी? ई नंबर की संख्या है ये दस लाख एक लिखा हुआ है ये। इसको अगर पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा एक करोड़ एक, है ना, ऐसा लिखा है ये। ठीक, तो अब इसमें क्या लिखना पड़ेगा हमें? इसमें हमें वही लिखना पड़ेगा जो अभी पहले लिखा था, है ना, कि विषम स्थानों के अंकों का योग और सम स्थानों के अंकों का योग। तो अभी लिख देते हैं, चलिए लिखते हैं विषम स्थानों के अंकों, एक मिनट, अंकों का योग कितना है? एक धन शून्य धन शून्य धन शून्य धन एक बराबर एक। और सम स्थानों के अंकों का योग क्या होगा? शून्य धन शून्य धन शून्य धन एक बराबर एक। तो अंतर क्या हो जाएगा? अंतर एक ऋण एक बराबर शून्य। तो आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि अंतर शून्य है, ग्यारह से विभाज्य है, तो संख्या भी ग्यारह से विभाज्य होगी। ठीक है ना, बड़ी सरलता से समझ में आ रहा है ना ये। इसके बाद में अगला एफ वाली संख्या क्या है? एफ वाली संख्या बताइए, नब्बे ग्यारह तिरपन। ठीक है, नब्बे ग्यारह तिरपन। तो इसमें क्या लिखना पड़ेगा आपको? विषम स्थानों के अंकों का योग। क्या है अंकों का योग? तीन धन एक धन शून्य बराबर चार, और सम स्थानों के अंकों का योग क्या है? पाँच धन एक धन नौ, ये पाँच धन एक धन नौ बराबर कितना आ जाएगा? पंद्रह। तो आपको क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे? अंतर बराबर पंद्रह ऋण चार बराबर कितना आया? ग्यारह आ गया। तो आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि, क्योंकि अंतर ग्यारह है, तो ये ग्यारह से विभाज्य है, तो संख्या भी ग्यारह से विभाज्य होगी। इस तरह से ये जो है आपका ये वाला प्रश्न चौथा पूरा हो जाता है। अब इसके बाद में हमारे सामने बचता है प्रश्न क्रमांक पाँच। तो अभी प्रश्न क्रमांक पाँच को भी हल कर लेते हैं, है ना। इसके बाद अच्छा प्रश्न क्रमांक छः भी है, तो चलिए पहले पाँच को करते हैं। क्या है प्रश्न क्रमांक पाँच हमारे सामने? मैं पढ़ता हूँ। निम्नलिखित रिक्त स्थानों में सबसे छोटा अंक तथा सबसे बड़ा अंक लिखिए जिससे संख्या तीन से ये विभाज्य हो जाए। तो सबसे पहले तो मैं एक काम करता हूँ, पहले का हल आपके सामने कर देता हूँ इस बार। तो पहले का हल कैसे करेंगे, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए आप क्या लिखना पड़ेगा। हमें प्रश्न समझ में आ गया ना कि सबसे छोटा अंक लिखना है और सबसे बड़ा अंक भी लिखना है जिससे संख्या जो है तीन से विभाजित हो जाए। तो पहले एक काम करते हैं कि आप मुझे बताइए संख्या तीन से विभाजित कब होगी? जब अंकों का योग तीन से विभाजित हो जाएगा। तो सबसे पहले सबसे छोटा अंक लिखते हैं। तो यहाँ पे उसको ऐसा कारण दे के लिखना पड़ेगा कि हम जानते हैं, हम जानते हैं, क्या जानते हैं हम कि संख्या, कौन सी संख्या, पहले वाला कर रहे हैं हम, है ना, संख्या तीन से विभाज्य, संख्या तीन से विभाज्य होगी। क्या जानते हैं हम कि संख्या तीन से विभाज्य होगी, है ना, होगी। कब होगी? यदि, यदि अंकों का योग, यदि अंकों का योग तीन से विभाज्य, ऐसे ही लिखना पड़ेगा ना आपको, हो तभी होगी। तो इसीलिए लिखिए आप, इसलिए सबसे छोटा अंक, सबसे छोटा अंक क्या आएगा मैं बताऊं, दो है। क्यों है दो? देखिए, क्योंकि फिक्र मत कीजिए, पूरा नहीं लिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ दो, क्योंकि अगर दो छः सात दो चार तो दिया ही था पहले वाले में, देखिए ये तो छः सात दो चार के आगे अगर हमने क्या लिख दिया, दो लिख दिया, तो योग कितना हो जाएगा, दो धन छः धन सात धन दो धन चार, बताइए कितना हो जाएगा, छः और दो आठ, सात पंद्रह और दो सत्रह और चार, सत्रह और चार कितना हो गया, इक्कीस। और आप जानते हैं कि इक्कीस जो है वो तीन से विभाजित है, तो ये संख्या भी तीन से विभाजित हो जाएगी, छोटा तो ये हो गया। और सबसे बड़ा अंक तो लिखेंगे तथा सबसे बड़ा, है ना, बड़ा ऐसे नहीं लिखते, बड़ा अंक, बड़ा अंक क्या हो जाएगा, दो अगर हटा देंगे तो बड़ा अंक लाएंगे आठ, क्योंकि मैं आपको बता दूं संख्या में अब ये हो जाएगा आठ धन छः धन सात धन दो धन चार, तो आपका आ जाएगा कितना, आठ और छः चौदह, चौदह और दो कितना हो जाएगा सोलह, सोलह और सात कितना हो जाएगा तेईस, तेईस और चार कितना हो जाएगा सत्ताईस। सत्ताईस जो है ये भी पूरी तरह से तीन से विभाजित है। तो ये हो गया पहला। अब दूसरी संख्या, दूसरी संख्या क्या है, चार सात छः पाँच ये वाली, और फिर एक खाली स्थान में भरना है और फिर लिखा है दो, ठीक है। तो उसमें क्या लिख देंगे, हम जानते हैं पहले ही जैसा लिखा है कि तीन से संख्या विभाज्य होगी यदि अंकों का योग तीन से विभाज्य है ना, तो इसलिए सबसे छोटा अंक क्या लेंगे हम इसमें, तो देखिए इसमें ना सबसे छोटा अंक आपको लेना पड़ेगा शून्य, क्योंकि मैंने करके देखा है। आप देखिए चार और सात कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह और छः कितना हो गया सत्रह, सत्रह और पाँच कितना हो जाएगा बाईस, बाईस और दो कितना हो जाएगा बताइए चौबीस, और चौबीस तो ऑलरेडी तीन से विभाजित है ही ना, तीन के पहाड़े में आठ बार में चौबीस आता ही है, तो शून्य लिख देंगे ताकि अंकों के योग पे कोई प्रभाव ना पड़े। तो आपको यहाँ पे क्या लिखनी पड़ेगी अब पूरी संख्या शून्य के साथ, जैसे चार सात छः पाँच शून्य दो, और फिर यहाँ पे भी आपको वही लिखना पड़ेगा चार धन सात धन छः धन पाँच धन शून्य धन दो, तो आपका जो योग है वो आ गया चौबीस। स्पष्ट है? और बड़ी संख्या में आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा एक अंक की सबसे बड़ी संख्या, वो है नौ, क्योंकि आप जानते हैं कि जब आप चौबीस में नौ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस में नौ जोड़ देंगे तो हो जाएगा कितना, तैंतीस, और संख्या क्या हो जाएगी, चार धन सात धन छः धन पाँच धन नौ धन दो। और आप जानते हैं कि तैंतीस में भी तीन से भाग चला जाता है ग्यारह बार में, है ना। तो अब आप लिख देंगे तथा सबसे बड़ा अंक क्या हो जाएगा, नौ, और ऐसा, और आप लिख देंगे कि इसीलिए जो है अभी संख्या जो है ये पूरी तरह से तीन से विभाजित है। ठीक, ऐसे ही अब हमारे सामने है क्या, प्रश्न क्रमांक ग्यारह। क्या है प्रश्न क्रमांक ग्यारह? प्रश्न क्रमांक छः सॉरी, लिखा है निम्नलिखित में रिक्त स्थानों में ऐसा अंक लिखिए ताकि संख्या ग्यारह से विभाज्य हो। अब हमें यहाँ पे ग्यारह की विभाज्यता का नियम लिखना पड़ेगा। तो अभी देखिए इनमें, इसमें भी हमें वही करना है जो हमने पहले किया था। अभी यहाँ पे प्रश्न क्रमांक पाँच में करके बताता हूँ मैं आपको, एक मिनट। हाँ, ए क्या लिखा हुआ है देखिए, हमें लिखना पड़ेगा हम जानते हैं कि, क्या जानते हैं हम, कोई संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी। कोई संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी, कब होगी, यदि उसके, उसके विषम अंकों, है ना, विषम अंकों का योग, विषम अंकों का योग तथा सम स्थानों का अंकों का योग का अंतर। अभी हमने ऊपर पढ़ा था ग्यारह की विभाज्यता का नियम, ग्यारह से विभाज्य हो तभी होगा, है ना। तो अब देखिए ये लिखने के बाद में क्या करना पड़ेगा, हमें लिखना पड़ेगा इसलिए, इसलिए संख्या पहली क्या है, नौ दो, फिर खाली स्थान है, है ना, फिर लिखा हुआ है तीन आठ नौ। अब बताइए इसका योग करके देखेंगे हम, तो मैंने करके देखा है, आप भी करके देखिएगा। यहाँ पे आठ लिखना पड़ेगा छोटी के लिए, है ना, छोटी बड़ी का तो खैर यहाँ पे नहीं दिया, तो आठ लिखना पड़ेगा। तो उसमें क्या हो जाएगा, योग क्या हो जाएगा इसका मैं आपको बताऊँ। यहाँ पे देखिए सबसे पहले अगर बात करें विषम, स्थानों का योग। तो विषम स्थानों का योग क्या हो जाएगा? देखिए संख्या में क्या दिख रहा है आपको, नौ, आठ और आठ, यही है। कितना आ जाएगा? पच्चीस। इसके बाद में पच्चीस ठीक से लिख देता हूँ। सम सम स्थानों का योग है ना, ऐसे क्या होगा सम स्थानों का योग? दो धन तीन धन नौ बराबर चौदह। तो अंतर कितना आ जाएगा बताइए आप? अंतर आ जाएगा पच्चीस ऋण चौदह, तो क्या आ जाएगा? ग्यारह। तो आप कह सकते हैं कि ये जो है अंतर ग्यारह आ गया, या शून्य भी अगर आता इसकी जगह तो ये संख्या जो है पूरी तरह से ग्यारह से विभाजित हो जाएगी। हमें तो करना ही था इसे ग्यारह से विभाजित, है ना। ठीक, अब हम बी वाला करेंगे तो उसमें भी यही सेम स्टेप है। हम जानते हैं कि कोई संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी यदि उसके विषम अंकों का योग तथा सम स्थानों के अंकों का योग का अंतर ग्यारह से विभाज्य हो। तो संख्या लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैंने इसको पहले हल कर लिया है वीडियो बनाने से पहले। तो यहाँ पे आ जाएगी संख्या क्या, छः है ना, नौ चार आठ चार, इस तरह से। तो फिर विषम का योग क्या, क्या हो जाएगा इसमें और सम का योग क्या हो जाएगा बताइए। देखिए मैं बताता हूँ, विषम स्थान इसके कौन कौन से आ रहे हैं, छः लिख देने के बाद में, है ना, तो छः तो खैर आएगा नहीं, विषम स्थान में आएगा आठ धन नौ धन आठ हो जाएगा पच्चीस। हाँ, सम में आ जाएगा तो लिख देंगे छः धन चार धन चार बराबर कितना, चौदह। अब अंतर आएगा तो पच्चीस में से चौदह घटा दीजिए आप, ग्यारह ही आ रहा है, तो ये आपका इसका उत्तर हो गया दूसरे वाले का। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पूरी तरह से समझ आया होगा, पसंद आया होगा और सारे प्रश्नों को आपने बखूबी समझा होगा, जाना होगा। और मेरी आपसे अपेक्षा है कि आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को साझा करेंगे, शेयर करेंगे अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ अगले नए वीडियो में, और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।